सबसे पहले तो किसान भाईयों हम स्वतनतता दिवस की आपको हारदिक सुब कामनाय देना चाहेंगे उसके बाद हम बात करेंगे जो बेसिक काम हम छोटे किसान भाईयों के रहते हैं उनके लिए जो हमें अलग से समय निकालना पड़ता है वो अलग से समय ना निकाल करके हम एक बेसिक समय में ही उन कामों को कर सकते हैं जैसे देखिए कि यदि आप छोटे किसान हैं तो निश्चित आपके पास एक दू जानवर तो आप रखते होंगे क्योंकि जब तक आप जानवर नहीं रखेंगे तब तक आपकी खेती आसानी से सरल नहीं हो पाएगी क्योंकि गोबर की खाद वगेरा इनको आपको खड़ी दना पड़ेगा जिस पर काफी पैसा खर्च होता है और यदि आप जानवर रखते हैं तो उससे दूद का पैसा भी आपके पास एक अठा होता है और उसका आप आसानी से अपने बेसिक खर्चों में यूज करते हैं तो निश्चित है जब जानवर होंगे तो आपको चारे की बेवस्था भी बनानी पड़ती है तो यदि वह चारे की बेवस्था जो आप अलग से टाइम देते हैं किसी खेत में तो उसको वहां पर ना खर्च करके यदि आपने गन्ना और लगा रखा है तो यहां पर आप यदि उस टाइम को लगाते हैं तो दो तीन फाइदे आपको आसानी से मिल जाएंगे एक तो यहां पीछे देख रहे हैं मैंने पहले भी वीडियो में बताया है लेकिन अब मैं यहां पर पतियों को निकालने आयों तो पतियों को निकालने से मेरे देखिए दो नार्मल काम हो जाएंगे जो हम रोज का चारा बनाते हैं जो चारे पर हम एक्स्टा टाइम खर्च करते हैं वो टाइम मेरा बच जाएगा क्योंकि वही टाइम हम यहां पर लगा रहें 15-20 मिनट आपके एक्स्टा लगेंगे लेकिन वह 15-20 मिनट उससे ज्यादा फाइदा में लगाईएं सही कामों में लगाईएं तो इधर आप देख सकते हैं मैंने इधर पत्तियों की तुड़ाई कर दी है अब इधर मुझे यह तुड़ाई करने हैं तो इससे फाइदा मैंने पहले ही बता था कि आसानी से अब हम इस खेत में जा सकते हैं देख सकते हैं काउन सा रोग लगा हुआ क्या कमी है क्या हमें करना चाहिए तो ऐसी सभी चीजें हम आसानी से इसमें कर तकते हैं और जो महत्पूर्ण समय था जिसको मैं चारा बनाने के लिए दूसरी जगा लगाना चाहता था और वो मेरा इधर लग गया तो जैसे कहा गया कि एक मियान में दो तलवार तो एक काम करने से हमें दो फाइदे मिल रहें एक तो खेश साफ हो जाएगा चारे की बिवस्था बन जाएगी रोग विमारियत कहीं लगी है तो वह भी नजर आए जाएगी और जो हमें बाद में काम करने रहेंगे खेतों में वह भी हम आसानिस कर सकते हैं तो एक कि जानकारी दोस्तो इतनी ही